Hi everyone, this is Dhananjay. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। India और कनाडा के रिलेशंस लगातार डिक्लाइन कर रहे हैं। कभी गवर्नमेंट ऑफ India कोई एडवाइजरी जारी करते हैं और कभी गवर्नमेंट ऑफ कनाडा एडवाइजरी जारी करते हैं। लेकिन जिस तरीके से जस्टिन ट्रूडो ने एक इमेच्योर तरीके से गवर्नमेंट ऑफ India के डिप्लोमेट को अपने देश से एक्सपेल किया, ये किसी के समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर में जस्टिन ट्रूडो करना क्या चाहते हैं। इसी बीच में एक और रिपोर्ट आता है जहां पे एक पंजाबी रैपर सिंगर है जिसका नाम Shubhneet Singh है, उसके कुछ शोज़ India में होने वाले थे। वो शोज़ सितंबर 23 से शुरू होते हैं मुंबई में, लेकिन अब ये शोज़ नहीं होने वाले। उसके पीछे का रीज़न ये है कि आप लोगों को भी याद होगा कि इसी साल फरवरी मार्च के महीने में एक प्रो खालिस्तानी जिसका नाम अमृतपाल सिंह रहता है, वो India आता है। बहुत सारे जो एंटी India मूवमेंट है उसमें वो पार्टिसिपेट करता है। तो उसके वजह से क्या था कि Shubhneet Singh ने भी India का एक अपना जो डिस्टॉर्टेड मैप था अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पे वो पोस्ट करता है, जिस डिस्टॉर्टेड मैप में हमारे जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट रहते हैं वो नहीं रहता है, जो Punjab प्रोविंस रहते हैं वो नहीं रहता है। और ये सिर्फ Shubhneet Singh ही नहीं बल्कि ऐसे बहुत सारे आपके पंजाबी सिंगर्स रैपर हैं जो बहुत ही सटल तरीके से एंटी India या pro khalistan movement को वो सपोर्ट करते हैं। अगर आप इनको कभी भी लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर आप इनको बिठा दो और इनसे आप बहुत बेयर मिनिमम क्वेश्चन पूछो India के हिस्ट्री या इंटरनेशनल रिलेशंस पे, तो शायद वो क्वेश्चंस ये अपने पूरे ज़िंदगी में कभी नहीं सुने होंगे। जैसे ही Shubhneet Singh का जो इंस्टाग्राम पोस्ट है, इंस्टाग्राम पे जो डिस्टॉर्टेड मैप को वो पब्लिश किया था मार्च के महीने में, वो जब लोगों के सामने आता है तो इस पूरे इवेंट का कह ले वन ऑफ द फेमस जो स्पॉन्सर रहते हैं बोट कंपनी, वो अपना स्पॉन्सरशिप इस इवेंट से वो वापस ले लेते हैं। कहते हैं कि वो India में म्यूज़िक को सपोर्ट तो करते हैं, लेकिन अगर कोई एंटी India मूवमेंट को लीड करेगा तो उस चीज़ को वो सपोर्ट नहीं करेंगे, जो कि एक काफ़ी अप्रिशिएटिव स्टैंड लिया गया बाय कंपनी बोट। सबसे अजीब बात है कि जस्टिन ट्रूडो एक वैसे आदमी के पीछे वो परेशान है या एक वैसे आदमी के असैसिनेशन के पीछे वो इन्वेस्टिगेशन करवाना चाहता है जो कि खुद 1997 में कनाडा एंटर ही होता है वो फेक पासपोर्ट पे। 2018 में सीएम अमरिंदर सिंह, जब अमरिंदर सिंह Punjab के सीएम थे, 2018 में जस्टिन ट्रूडो India आता है, वो बाकायदा गोल्डन टेम्पल विजिट करता है। उस वक्त कैप्टन अमरिंदर सिंह जस्टिन ट्रूडो को मोस्ट वांटेड खालिस्तानियों का लिस्ट देता है जो कि कनाडा में थे। उसमें एक हरदीप सिंह निज्जर का भी नाम रहता है। हरदीप सिंह निज्जर के बहुत बड़े फैमिली मेंबर्स जो हैं वो khalistan movement या एंटी India मूवमेंट में वो बहुत उनका एक्टिव पार्टिसिपेशन है। उसके बाद 2018 में खुद गवर्नमेंट ऑफ कनाडा एक एनुअल रिपोर्ट पब्लिश करता है, जिस रिपोर्ट का नाम रहता है थ्रेट ऑफ टेररिज्म। इसमें सबसे पहली बार खालिस्तानी एक्सट्रीमिज्म का जिक्र किया गया था। ये खुद जो रिपोर्ट है वो गवर्नमेंट ऑफ कनाडा ने इसको पब्लिश किया था, एनुअल रिपोर्ट है।
जैसे ही ये word Khalistan, Khalistani extremism public domain में आता है कनाडा में, वैसे ही जो प्रो खालिस्तानी रहते हैं वो वो जस्टिन ट्रूडो को प्रेशराइज करते हैं कि आप जो वर्ड खालिस्तानी है या Khalistan है उसको आप वापस लें। जब हरदीप सिंह निज्जर 1997 में कनाडा एंटर करता है फेक पासपोर्ट में, उसके महज कुछ दिनों के अंदर ही, हफ्ता दस दिन के भीतर ही वो एक शादी करता है। और लोग ये भी कहते हैं, मतलब जो एजेंसीज है वो ये कहते हैं कि जो शादी था वो महज इसलिए किया गया था ताकि वो हरदीप सिंह निज्जर को कैनेडियन सिटीजनशिप मिल सके। तो कह लें कि उसके कनाडा एंटर होने होने से जो शुरू होता है सिलसिला, वो जब तक उसका असैसिनेशन नहीं होता है एटीन्थ जून, तब तक उसका जो जितने जो सारे एक्टिविटीज़ रहते हैं वो सारे आपके टेररिस्ट वाले एक्टिविटीज़ रहते हैं। 2013-14 में वो बाकी वो बाकायदा पाकिस्तान भी जा चुका है। वहाँ पे जगतार सिंह तारा, जो कि अनदर बब्बर खालसा इंटरनेशनल से अटैच्ड एक टेररिस्ट था, जिसका कि नाम Punjab के सीएम बेअंत सिंह के असैसिनेशन में भी आया था। हरदीप सिंह निज्जर के जो विजिट थे पाकिस्तान में, उसको खुद आईएसआई ने सपोर्ट किया था। ये किसी को नहीं पता कि हरदीप सिंह निज्जर को किसने मारा एटीन जून को गुरुद्वारे के बाहर, लेकिन फिर भी जिस तरीके से जस्टिन ट्रूडो इसका इसको अपना पर्सनल मैटर बना रखे हैं, कहीं ना कहीं इसका जो हर्जाना है वो आने वाले जो गवर्नमेंट रहेंगे उसको बहुत हेवी प्राइस पे करना पड़ेगा, क्योंकि डिप्लोमेटिक एक अच्छे डिप्लोमेटिक रिलेशन इस्टेब्लिश करने में काफ़ी लंबा वक्त रहता है। अगर आप फ़िलहाल कनाडा के अगर वहाँ के अगर आप इकॉनमी को देखते हो तो वहाँ पे जो हाउसिंग प्राइस है वो काफ़ी हाई है, जो इन्फ्लेशन रेट है वो काफ़ी हाई है। तो उन सब चीज़ को छोड़ के जस्टिन ट्रूडो India के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस को और किस तरीके से बिगाड़ा जा सके because of terrorist, या तो यूँ कह ले कि जस्टिन ट्रूडो का जो सरकार है लिबरल पार्टी, वो सरकार में ही इसलिए है क्योंकि एनडीपी जिसका कि हेड जगमीत सिंह है, उसके उसके जो पार्टी है उसके पार्टी के सपोर्ट से जस्टिन ट्रूडो सत्ता में बने हुए हैं। तो जो भी हो, जिस तरीके से जस्टिन ट्रूडो अपने ईगो इशू बना रखे हैं इस हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन को, इसका जो हर्जाना है वो उनको भी भरना पड़ेगा, जो कॉमन सिविलियन है कनाडा के उनको भी भरना पड़ेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.